आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, चलिए प्रश्न देखते हैं। यदि x की घात तीन प्लस x की घात दो माइनस पाँच x प्लस lambda व्यंजक x माइनस दो से विभाजित हो जाए तो lambda का मान कितना होगा? तो देखिए यहाँ हमें एक बहुपद दिया गया है। बहुपद हमारा क्या है? बहुपद है हमारा x की घात तीन प्लस x की घात दो माइनस पाँच x प्लस lambda, और हमें यहाँ पर इस lambda का मान बताना है। देखिए यहाँ इसने कहा है हमसे कि ये इससे विभाजित हो जाता है। एक व्यंजक हमें दिया गया है x माइनस दो, इससे ये विभाजित हो जाता है पूरी तरह। और अगर ये व्यंजक इस बहुपद को पूरी तरह विभाजित कर देता है तो ये इसका एक गुणनखंड होगा, ठीक है। तो गुणनखंड प्रमेय के हिसाब से अगर हम देखें, गुणनखंड प्रमेय समझते हैं पहले। गुणनखंड प्रमेय क्या कहती है? गुणनखंड प्रमेय, गुणनखंड प्रमेय कहती है कि यदि कोई बहुपद px, ठीक है, विभाजित हो जाता है किसी दूसरे व्यंजक या बहुपद x माइनस ए से, ठीक है, तो उस स्थिति में तो PA बराबर होता है जीरो के। अब ये PA क्या है यहाँ पर, देखिए PA का मतलब है बहुपद में x की जगह a डाल दिया है हमने, ठीक है, और वो मान हमें कहाँ से मिला, जब हमने इस व्यंजक को यानी x माइनस ए को बराबर रखा जीरो के, तो x का मान a आया और उस मान को बहुपद में डालने पर बहुपद का मान ही जीरो हो जाता है। यदि x माइनस ए इसका क्या है, गुणनखंड है तो, और यहाँ पर दिया गया है हमें x माइनस दो इसे विभाजित कर देता है, यानी x माइनस दो इसका गुणनखंड है, तो हम कह सकते हैं कि x माइनस दो से जो x का मान निकलेगा, क्या निकलेगा मान, x बराबर दो आएगा, और इस मान को बहुपद में डालने पर हमें क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा। तो चलिए डालते हैं बहुपद में x के स्थान पर दो। बहुपद हमारा है x की घात तीन, तो यहाँ पर हो जाएगा दो की घात तीन प्लस x की घात दो यानी दो की घात दो माइनस पाँच गुणा x यानी पाँच गुणा दो प्लस lambda बराबर जीरो। तो यहाँ कितना आ जाएगा, आठ प्लस दो की घात दो का मतलब चार माइनस दस प्लस lambda बराबर जीरो। तो आप यहाँ देखिए, यहाँ आ जाएगा बारह माइनस दस प्लस lambda बराबर जीरो। बारह में से दस आप घटाएंगे तो कितना बचेगा, दो प्लस lambda बराबर जीरो। तो lambda बराबर कितना आ जाएगा, माइनस दो। तो lambda का मान होगा माइनस दो यदि x माइनस दो इस बहुपद को पूरी तरह विभाजित करता है। तो अगर हम विकल्प देखें तो पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे विकल्प में से सही उत्तर होगा दूसरा विकल्प। धन्यवाद।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।